प्रेंच रिवरा में हो चुका है कांस फिल्म फेस्टिवल का आगास। कई बॉलिवूड हसीनाएं इस इवेंट में शामिल हो रही हैं इस बार। इन दिनो बी टाउन स्टार्स का जलवा दुनिया भर में देखने को मिल रहा है। फिर चाहे बॉलिवूड फिल्में हो इंटरनेशनल अवर्ड शो हो या फिर कोई फिल्म फेस्टिवल हर जगा बॉलिवूड स्टार्स अपनी चाप छोड़ रहे हैं। बॉलिवूड रिपोर्टर आपको पहले ही बता चुका है। कांस इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में अपना डेब्यू किया है। इस दोरान अक्रिस ब्लाक कलर के ग्लैमरूस आउटफिट में नजर आई। म्रडाल ने ब्लैक बॉडी सूट के साथ सीक्वेंस ब्लेजर और लेस वाली ट्राउजर कैरी की थी। इस लुक में अक्रिस काफी ज्यादा होट और बोल लग रही थी। म्रडाल ने अपने कांस लुक की फोटो और वीडियो अपने इंस्टा पर शेर करते हुए लिखा है। अक्रिस की ये फोटो सोचल मीडिया पर काफी वाइरल हो रही है। एक तरफ जहां फैंस उनके इस लुक की तारीफ कर रहे हैं तो वहीं कुछ लोग उन्हें ट्रोल भी कर रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कांस में डेब्यू करने वाली दूसरी अक्रिस सारा अली खान की। इस इवेंट के दूसरे दिन सारा एक बार फिर देसी अंदाज में नजर आई। दूसरे दिन सारा अली खान ने ब्लाक एन वाइट मोनोक्रॉम आउटफिट पहना जिसमें वो बेहत खुपसूरत लग रही थी। सोशल मीडिया पर फैंस अक्रिस के इस लुक की जमकत तारीफ कर रहे हैं। वहीं कुछ यूजर सारा के हेर स्टाइल को देखते हुए उन्हें उनकी दादी शर्मिला टैगोर से भी कंपेर कर रही हैं। आपको बता दें कि इस इवेंट के पहले दिन भी सारा ने एथनिक लुक ही स्टाइल किया था। अपने डेब्यू पर आक्रिस ने आइवरी लहंगा पहना था जो उनकी खुपसूरती को और भी जादा एन्हांस कर रहा था। कांस में डेब्यू करने वाली पूर्व मिस वर्ल मानुशी चिलर का भी दूसरे दिन का लुक सामने आ गया है। इस दौरान अक्रिस ने ब्लाक आफ शोल्डर गाउन स्टाइल किया है जिसमें वो बेहत खुपसूरत लग रही है। वहीं पहले दिन मानुशी ने वाइट आफ शोल्डर गाउन पहना था। इस लुक में भी वो काफी ग्लैमरस लग रही थी। इस फेस्टिवल के दूसरे दिन उर्वशी रोतेला कई बुच्सू फिल्म की स्क्रीनिंग में पहुँची। इस दौरान वो औरेंज रफल्ड गाउन में नजर आई। इस लुक में आक्रिस काफी ग्लैमरस लग रही थी। वही कांस के पहले दिन उर्वशी पिंक कलर के फ्रिल गाउन में नजर आई थी। इसके साथ उन्होंने क्रोकोडाल शेप की जुल्री स्टाइल की थी जिसकी चर्चा सोशल मीडिया पर जम कर हुई।